Hello friends, आज हम बात करने चारे हैं Game Theory की और ये Game Theory की हम जो बात करेंगे एक interesting सी quiz के थूँ आपको हम ये Game Theory का concept समझाएंगे तो let's assume, China जो है वो बदमाशी करना चाता है और इसके लिए वो अपनी दो unit of army इंडिया में भेजना चाता है अब उसके पास इंडिया में भेजने के लिए दो रास्ते हैं, एक easy रास्ता है और एक hard रास्ता है अगर वो easy रास्ते से आता है तो वो पूरी की पूरी अपनी दोनों units लेके आ सकता है अगर उसे इंडिया में कोई army की unit नहीं मिलती तो phase करने के लिए हैं और अगर वो hard रास्ते से आता है तो उसमें पहाड है नदी है तो Chinese की दो unit में से सिरफ एक unit ही पहुच पाएगी मतलब आदी आर्मी ही पहुच पाएगी अब इंडिया के पास एक unit of army है जिसे वो चाहे तो hard रास्ते पे खड़ा कर सकती है लड़ने के लिए या फिर easy रास्ते पे खड़ा कर सकती है तो अब हमें game theory के करफ से यह समझना है कि इंडिया उस आर्मी को अपनी जो एक unit army है रिटैलियेट करने के लिए कहां पे खड़ी करें इजी रास्ते पे यह hard रास्ते पे तो अगर हम इसका एक matrix बनाएं तो आप यह देखेंगे कि अगर easy रास्ते पे एक unit army इंडिया की खड़ी है और Chinese की भी दो युनेट easy रास्ते से आती है तो Indian army उसके एक unit को मार गिराएगी और सिरफ एक ही unit जो है आर्मी Chinese की cross कर पाएगी, मतलब pass कर पाएगी, मतलब enter कर पाएगी इंडिया में अगर India अपनी आर्मी hard रास्ते पे खड़ी करती है और Chinese army easy रास्ते से आती है तो उसकी दोनों की दोनों units cross कर जाएगी India को, मतलब वो pass कर जाएगी इसी तरह अगर इंडिया अपनी आर्मी इजी रास्ते पर खड़ी करती है पर चाइनीज जो है हाट रास्ते से आना की कोशिश करते हैं तो क्या होगा उसकी आदी आर्मी वैसे ही क्रॉस नहीं कर पाएगी तो मतलब एक यूनिट यहां पर पहुँच पाएगा अब अगर इंडियन आर्मी अपनी फॉज हाट रास्ते पर खड़ी करती है और चाइनीज भी हाट रास्ते से आते हैं तो एक आर्मी का यूनिट तो उनका वैसे ही खतम हो जाएगा विकाज चाइने जो है आदा ही पहुँच पाएगे और दूसरी यूनिट को इंडियन आर् दास्ते से भेजेगा एक्कॉर्डिंगली इंडिया भी अपनी आर्मी की विनिट जो है उसी दास्ते पर खड़ा करेगा अब यह डिसीजन लेना उतना आसान नहीं है लेकिन वार जोन में इस तरह के स्ट्राटेग्जिक डिसीजन लेने पड़ते हैं तो इसके लिए गेम तो इंडियान मेजर जनल या इंडियान आर्मी का कमांडेंट जो वहाँ पे पोस्टेड है वो यह देखने के लिए कि उसको अपनी आर्मी कहां पोस्ट करनी है गेम थे यूरी का यूज करेगा और वो यह देखेंगे कि चाइना के लिए सबसे फेवरेबल रास्ता कौन सा है and accordingly वो अपनी इंडियन आर्मी की position को decide करेंगे कि उन्हें easy रास्ते में खड़ा करना चाहिए या फिर hard रास्ते पे तो friends मैं इसका answer इस वीडियो में नहीं दे रहा हूँ क्योंकि यह मैं चाता हूँ कि आप थोड़ा सा सोचें गेम थेवरी हम अपने life में भी यूज करते हैं और इससे decision making बहुत असान हो जाती है मैं next वीडियो में जो की आज से तीन दिन बाद release होगा उसमें इसका answer आपको बताऊंगा तब त इडिया की तरफ आसकें थेंक्य।